हलो जी नमस्कार आपने कहावत जरूर सुने होगी कि बंदर के हाथ में उस तरह दोगे तो वो अपने सासा दूसरों के भी नाक कान काट लेगा इस कहावत को अगर आपको प्रैक्टिकली देखना है तो आप अरविन केजरिवाल को देख सकते हो एक ऐसा बंदर जिसके हाथ आप पंजाब की जनता ने पावर दे दिया अब उस पावर का मिस्यूद वो किस कदर कर रहा है आप सब देखी रहे हैं केजरिवाल की उपर एक गाना भी सटी की बैठता है कि सूचता हूं कि वो कितने मासूम थे क्या से क्या हो गए देखते देखते वो केजरिवाल जो अन्ना हजारी की उंगली पकड़के जनल लोगपाल आंदोलन की पीपड़ी बजा करके सड़ली देश की एक सबसे बड़ चूतिया बनाया था तो हमको भी उसने बना दिया था हमें लगा कि भईया ये देश को बदलेगा चलो भई इसको सपोर्ट करते हैं और हम ऐसे हर कोई emotional fool साबित हो गया कुछ तो और बड़े वाले fool साबित हो गया जो की India Against Corruption के founding member भी बन गया जैसे कि कुमार विश्वास य दूरी बना ली क्योंकि केजरी वाल को आ गया था लालच रात और रात हो एक celebrity बन गया था वी आईपी बन चुका था और इतना जादा लालची हो गया कि दिल्ली में चनव जीतने के बावजूद इस्तिवा देकर काशी पहुंच गया था मोदी से चनव रहने उस लालची आत्म मुग्द बॉने को लगा कि भाया देश में उसके नाम की लहरे क्रांती आ चुकी है काफी सारे मीडिया वाले भी अपना जॉड़ कर के केजरी का पलू पकड़ चुके थे उसे लगा केजरी को कि अब तो वो काशी जाकर मोदी को हराएगा लेकिन वहां से वहां से व ऐविंद चुछिरीवाल मुछि अर्विंद चुछि रव hvadड एपिने लेकाphon है की इसार, बायतोंअर ए sapन ही इसार प्रिकति एविंद से लग अरविंद के शुछि वाल, ऑन पलिमने चुछि भीर,न Спה doenबिकति है उस है I will never fight elections in my life and I don't want to hold any post in my life I have no political ambitions Does that apply to all the core members of your team? It does I can talk about myself, I have no political ambitions And you will never fight an election, you will never seek a political post? I'll never fight an election, I'll never fight an election Arvind Kejriwal, ishwar ki shapat leta ho Ishwar ki shapat leta ho जब इतना ज्यादा प्रश्टाचार हो गया एक आमा आदमी का जीना मुश्किल हो गया है और सरकार ने लोगपाल बिलबास करने से मना कर दिया सरकार ने कोई एक्शन देने से मना कर दिया तब और कोई चारा नहीं बचा, राजनीति में नामे के सिवा कि गुलाम बन गई दिया हमारे देश का जंतांतर हमारे देश की राजनीती and as always in politics there are no permanent friends or enemies after cracking him over corruption today Irwin Kedriwal photograph hugging Lalitushad Yadav मैं जबाच आया था बहुद बड़ी चंता लेके आया था लेकिन आज इतना बार्चन समू देखके और स्टेट पे बैठे वी इतनी पार्टियों के बड़े बड़े नेताओं को देखके आज मैं सकून के साथ वापस जा रहा हूँ हम किसी को सपोर्ट नि करेंगे बिकर जो लोग हमें वोट दे रहे हैं कि मानदारी की वीपे बूठे रहे हैं व 빠ग। इस खरी करेंगेícia कि तॉक्त हैं बाई साब, हम कॉंग्रेस को इस मना मना के ठक गए, मना मना के ठक गए गठबंदन कर लो, उनकी समझ में नहीं आएगा जितनी ओफिचल जानकारी मिर को है, कॉंग्रेस गठबंदन के लिए मना कर चुकी है और आया कॉंग्रेस आप आदमी पार्टी का गढद बन दन नहीं हो रहा नहीं हो रहा ऐसे उन लोगों ने बताया अब बंब लेकिन वो पॉलिटिक्स में आया ऊस समय वो लोग जो जो केजरी को सपोर्ट करते थे उने लगता था किछर बीड़ म मिगतर जो शरद पवार जी के खिलाफ सबूत दिये थे वो हम 15 मंत्रियों में यूज कर चुके थे हमारी वेबसाइट के उपर है उसके उपर तो दस दिन तक मैं अंशन पे बैठा था दस दिन तक खाना नहीं खाया था वे शरद पवार जी के खिलाफ इतने सबूत थे उनके पास 10 दिन तक खाना चोड़ दिया वो लिए खर्ताल पे बैठ गएगी कोई कारवाई करो शरद पवार के खिलाफ और आज शरद पवार के घर पे शरद पवार के सात बैठ के खाना खा रहे हैं वो कहते हैं ना आए तो थे तब आएफों के कोठे बंद कराने लेकिन जला सी सिक्कों की खनक क्या सुनली अपने ही पैरों में घूरुबांद के नाचने लगे अच्छे से लोगों की नब्स पकड़ी की यहां पर अनपढ़ गवार लालू जैसे लोग भी अगर मंतरी बन सकते हैं और एक पड़ा लिखा है IS IPS जो काफी मेहनत करके IS IPS बनता है वो एक अनपढ़ गवार को सल्यूट करता तब यह इंडिया के लोगों को चूतिया बनाना ब मंतरी एक बार अगर आप बन गए तो फिर आप सिस्टम के राजा बन जाओगे फिर यह IS IPS सिस्टम आपकी जेब में रहेगा और इसी सिद्धानत पर चलते हुए अरविन केजरिवाल जो की इंडिया अगेंस्ट करूप्शन की बाते करता था उसने आगे चलकर थूप कर च अचली में समसे मिल गया और ये केजरिवाबू जो आए दिन मोधी सरकार के उपर आरोप लगाते थे कि मोधी सरकार लोकतंतरी के हत्या कर रही है अफासिवाद नाजिवाद खुद अरविन केजरिवाल ने अपना राजनितिक केरियर मोधी को गाली दे दे कर बनाया है इन की पोल खोलने की जरूरत है दोस्तों आज जब आप गांगों के इंदर में जाओगे कुछ लोग भरमित हैं कुछ लोग कहते हैं मोधी राष्टरवादी हैं कुछ लोग कहते हैं मोधी देश भगते हैं आज आपकी जिम्मेदारिया जाके कहना कि मोदी जी इससे जाए बड़ा देश द्रोही कोई नहीं है दोस्तो लेकिन मोदी जी ने केजरी को कोई भाव नहीं दिया हाला कि केजरी ने मोदी सरकार के कई मंत्रियों के खिलाब बहुत आपती जनक टिपपड़ियां करी लेकिन उन मंत्रियों ने जब केजरी को कोट में घसीटा मान हानी का केस किया तो केजरी ने माफ कर दो जी माफ कर दो जी जबान फिसल गई थी बाफकर दू जी तो ये जो traids ने परसनालिटी के के गेजरी के ये साबित करते हैं कि ये कितना दोगला इंसा ने थुक थुक करके चाड़ता रहता है मोदी को इसने इतनी गालिया दी और मोदी जी को सिर्फ केजरी ने नहीं बल्कि कॉंगरेस के कई नेता होने पता नहीं क्या क्या बोला नीच, कमीना, मौत का सौधागर, मोदी जी की मा, उनकी बीवी साब को ड्रैक कर लिया था। फिर हम यहां केजरी की बात कर रहे हैं तो वो केजरी जो देश के प्रधान मंत्री को अब शब्द बोल सकता है, गालियां दे सकता है, अबद्र भाशा का प्रयोग कर सकता है, लेकिन खुद अपने लिए यह केजरी बाबु कुछ नहीं सुन सकते, यह केजरी बाल जिसने कोई कभी कसर नहीं छोड़ी मोदी जी को जलील करने या फिर मोदी जी के खिलाफ अबद्र भाशा का प्रयोग करने में, लेकिन वो केजरी वाल खुद के खिलाब एक शब्द नहीं सुन सकता अभी केजरी वाल ने एक कॉंट्रोवर्सी कर दी थी वो कश्मीर फाइल्स फिल्म के उपर इसने मजाग बनाया था इसे यूटीब पर डाल तो बीजेपी जोटी पिक्चर भी जोटी उसके उपर बीजेपी दिल्ली के नेता तेजिंदर बग्गा ने ट्वीट करा अब भाया उस ट्वीट में जो भाषा थी वो तो केजरी को नागवार गुजरी मतलब केजरी दूसरों को साइकोपैत कावड पता नहीं क्या के बोल सकता लेकिन खुद अपने खिलाब एक शब्द नहीं सुन सकता तो वो केजरी जिसने पंजाब के लोगों को बड़े-बड़े सपने दिखाए कि चुनाव जीतने के बाद ये करेंगे वो करेंगे ये करेंगे लेकिन चुनाव जीतने के बाद पर किया रहा है एक पुलिस की टीम लगा दी कुमार विश्वास के पीछे एक पुलिस की टीम लगा दी तेजिंदर बगा के पीछे एंड बाकी बची पंजाब पुलिस की जितने भी टीम हैं जितने भी लोग हैं जितने भी अफसर हैं उन सब को लगा दी कि ट्विटर या सो को टक कर देने के लिए इंडिया में आ चुका है अर्विन केजरिवाल और फो अर्विन हिटलर वाल और जिस तरह से पंजाब की सत्ता मिलते ही बौकला चुके है अर्विन केजरिवाल जी साबित हो रहा है कि हमारे देश के अंदर एक पंजाब का तो काफी सेंसिटिव एरिया है और जी निउस आई कि पंजाब पुरिस का कोई इंटेलिजिएंस विंगे उसके डोर उसके गेट के उपर ही एक ब्लास्ट हुआ है हाला कि कुछ जानमाल का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ लेकिन रॉकेट लांचर से हमला हुआ है तो मतलब ऐसे रॉकेट लांचर आर्मी के पास होते है या फिर ISI के तुरू लोगों को आतिकवादी को मिलते है अब ऐसा रॉकेट लांचर पंजाब में कहां से आया ये तफ्तीश करना पंजाब पुलिस का काम होना चाही लेकिन पंजाब पुलिस गुमरे ये बग्गा को अरिस करना है या फिर कुमार विश्वास या पिर अल केजरीवाल की खिलाब ट्वीट करने वाले या वीडियो बनाने वालों को डून डून के पकड़ रही है वैसे कहीं अगर मेरे को पकड़ लेंगे तो अच्छा ही होगा जैसे महां बग्का को फैमस कर दिया केजरीवाल ने हो सकता भया पंजाब पुलिस मुझे चार दिन मार्केट क्या पता फैमस भी कर दे मैं केजरीवाल जी अगर आप ऐसे फैमस करना चाहते हो तो प्लीज हमको भी कर देना भाई साव है कि नहीं अब ये बात मैंने मजाक में कही है लेकिन मैं जानता हूं कि केजरीवाल जी आत्म मुगदता में सेल्फ आपसेशन में ऐसे ड यूएसे का प्रेसिडियंट भी डिकलेर कर चुका है तो केजरीवाल अपने अलावा कुछ नहीं देखता उसे किसी की नहीं फ़िकर है उसे ना देश की फिकर है ना देश की जनता की ना संविधान की केजरीवाल को बस खुद के स् chuारत से मतलब है इसलिए तो वो डिल्ली में जीता चुनाव लेकिन इस्तिफा देकर काशी पहुत किया इसे कहा जाता कि आदी छोड़ पूरी को भावे आदी मिले ना पूरी पावे मतलब आदी छोड़ कर पूरी को लेने के भगा था लेकिन झाल झाल